Hello everyone, easy physics by N K channel पर आप सभी का आज के इस वीडियो में एक बार पुनः बहुत बहुत स्वागत है। कक्षा बारह की Physics हम पढ़ रहे हैं और इसके जो चैप्टर नंबर पाँच है चुंबकत्व एवं द्रव्य, इसके जो इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं उसके बारे में आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। ये जो चैप्टर है वो आपका बोर्ड परीक्षा में टोटल तीन नंबर का पूछा जाएगा। इसमें से आपका एक नंबर का एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेगा, एक नंबर का इसमें से रिक्त स्थान पूर्ति करने वाला प्रश्न रहेगा और एक नंबर का इसमें से शॉर्ट आंसर का प्रश्न रहेगा। ध्यान रहे, ये जो शॉर्ट आंसर का प्रश्न है वो आपका न्यूमेरिकल बेस्ड होगा। तो कुल मिलाकर के इस चैप्टर में से तीन नंबर के लिए एक एक नंबर के ही तीन प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। चलिए फटाफट चर्चा करते हैं कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। नंबर एक पे हमने जो प्रश्न लिया है कि अतिचालक पदार्थों के लिए जो चुंबकीय प्रवृत्ति होती है उसका मान कितना होता है, यानी चुंबकीय प्रवृत्ति को हम काई से रिप्रेजेंट करते हैं, उसकी वैल्यू कितनी होती है। तो इसका आंसर होगा माइनस वन। गतिमान आवेश जो होता है, नियत वेग से गतिमान आवेश जो होता है वो क्या-क्या उत्पन्न करता है? तो नियत वेग से गतिमान आवेश जो है वो विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। अगला प्रश्न है, मुक्त आकाश की चुंबकीय प्रवृत्ति कितनी होती है? तो मुक्त आकाश की चुंबकीय प्रवृत्ति है वो आपकी जीरो रहती है। शैथिल्य पास का जो क्षेत्रफल है वो पदार्थ के एकांक आयतन में प्रति चक्र ऊर्जा हानि को प्रदर्शित करता है। तो शैथिल्य पास या एच आई वक्र का जो क्षेत्रफल है, बी एच वक्र जिसे अपन कह सकते हैं, उसका क्षेत्रफल किस भौतिक राशि को रिप्रेजेंट करता है? तो पदार्थ के एकांक आयतन में प्रति चक्र ऊर्जा हानि को प्रदर्शित करता है। पांचवा प्रश्न हमने लिया है, खालिस्तान की चुंबकीय प्रवृत्ति ऋणात्मक होती है। तीन तरह के हमने चुंबकीय पदार्थ पढ़े हैं, अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय और लोह चुंबकीय। तो इसमें से चुंबकीय प्रवृत्ति ऋणात्मक जो होगी वो आपकी प्रतिचुंबकीय पदार्थों की रहती है। आगे बढ़ते हैं। अब हमने कुछ परिभाषाओं को लिखने का प्रयास किया है। एक नंबर के प्रश्न में आपसे ये परिभाषाएं भी पूछी जा सकती हैं। अनुचुंबकीय पदार्थ किसे कहते हैं, प्रतिचुंबकीय पदार्थ किसे कहते हैं, लोह चुंबकीय पदार्थ किसे कहते हैं। वे पदार्थ जो असमान चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर कम तीव्रता से अधिक तीव्रता की तरफ अल्प आकर्षित होते हैं या अल्प विस्थापित होते हैं, अनुचुंबकीय कहलाते हैं। और जो अधिक तीव्रता से कम तीव्रता की तरफ चले जाते हैं वो प्रतिचुंबकीय, और जो कम तीव्रता से अधिक तीव्रता की तरफ प्रबल आकर्षित होते हैं वो आपके लोह चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। नेक्स्ट है क्यूरी टेम्परेचर किसे कहते हैं, क्यूरी ताप किसे कहते हैं। वह टेम्परेचर जिससे ज्यादा टेम्परेचर होने पर जो लोह चुंबकीय पदार्थ है वह अनुचुंबकीय पदार्थ में तब्दील हो जाता है, उस टेम्परेचर को हम क्यूरी ताप कहते हैं। तो ये चार डेफिनेशन जो है वो इस चैप्टर की बड़ी महत्वपूर्ण है।
आगे कहा गया है कि लोहे के लिए जो क्यूरी ताप है उसका मान कितना है, तो ये आपका 770 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है, 770, इसको आप केल्विन के अंदर भी लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, अनुचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति व ताप में संबंध लिखिए। तो अनुचुंबकीय पदार्थों की जो चुंबकीय प्रवृत्ति है वो टेम्परेचर के व्युत्क्रमानुपाती होती है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है देखते हैं। स्थायी और अस्थायी जो चुंबक है उसके बीएच वक्र बनाइए, यानी स्टील और नरम लोहे के लिए जो बीएच वक्र है वो ड्रॉ करना, बनाना आपसे पूछा जा सकता है, तो इसके लिए भी आप अच्छी तरह से अभ्यास कर लें। स्थायी चुंबक जो होगा उसको बनाने के लिए जो हम पदार्थ काम में लेंगे उसकी धारणशीलता एवं उसकी निग्राहिता का मान कितना होना चाहिए। तो धारणशीलता कितनी होनी चाहिए और निग्राहिता कितनी होनी चाहिए, ये दोनों प्रश्न जो हैं, इन दोनों का रिक्त स्थान जो है इसका आंसर भी आप लोगों को ढूंढना है। यहाँ पे मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि यदि आप इसके आंसर ढूंढेंगे, पता करेंगे, तो आपको इस चैप्टर के बहुत सारे स्टेटमेंट्स पढ़ने पड़ेंगे और आपका ये चैप्टर अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भंवर धाराएं किसे कहते हैं और इन्हें कम कैसे किया जा सकता है, ईडी करंट जिन्हें अपन कहते हैं। नेक्स्ट है, भूचुंबकत्व के जो अवयव हैं उनके नाम लिखिए। किसी भी स्थान पर चुंबकीय क्षेत्र की पूरी जानकारी पता करने के लिए हमारे पास तीन तरह की भौतिक राशियां होती हैं। एक नति कोण होता है, एक नमन कोण होता है और एक पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक होता है। ये तीनों के जो नाम हैं वो आपसे यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न है, किसी धारावाही कुंडली या परिनालिका से उत्पन्न होने वाला जो चुंबकीय क्षेत्र है उसको डायग्राम के रूप में आपको ड्रॉ करना है। किसी कुंडली के लिए भी पूछा जा सकता है और किसी परिनालिका के लिए। जब किसी धारावाही परिनालिका के कारण जब उसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा तो उसकी जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं उनकी डायरेक्शन क्या होगी, वो किस तरह से जाती हैं, ये डायग्राम आपको बनाना है। अगला है, ट्रांसफार्मर में जो भंवर धाराएं होती हैं उनको कम करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं। तो ट्रांसफार्मर के अंदर जो ब्लेड्स काम में ली जाती हैं वो बहुत पतली पतली विद्युत रुद्ध ब्लेड्स काम में ली जाती हैं, तो इसे अपन कहते हैं पटलित क्रोड का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे आपको विद्युत रुद्ध पटलित क्रोड लिखना चाहिए। लास्ट प्रश्न है कि लोह चुंबकत्व जो है उसकी व्याख्या हम कौन से सिद्धांत के आधार पर करते हैं। तो यहाँ पे डोमेन सिद्धांत के आधार पर हम इनकी व्याख्या करते हैं। डोमेन सिद्धांत क्या है ये सब आप लोगों को पढ़ना चाहिए। तो इस वीडियो में हमने केवल इस चैप्टर में से किस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं उनके बारे में चर्चा करी है। आपको यदि तीन नंबर का कंप्लीट तैयारी करनी है तो मेरी हिदायत, मेरा सुझाव आपको ये रहेगा कि प्लीज़ आप इसका हर एक पॉइंट, हर एक शब्द आप इस चैप्टर का अच्छे से पढ़ें। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले चैप्टर के इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लेकर के हम बहुत जल्द आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक अपनी पढ़ाई के ऊपर पूरा फोकस रखें।